Students welcome back to my YouTube channel. तो अब हम पायरोल एजोल के बारे में पढ़ेंगे। ये आपको स्ट्रक्चर पता है ही। तो ये जो पायरोल रिंग सिस्टम होता है ये आपका नेचुरल कंपाउंड्स का होता है, ठीक है। और ये जो है ये स्मॉल क्वांटिटीज में फाउंड होता है आपका किस किस के अंदर, कोल तार के अंदर, बोन ऑयल के अंदर आपका। और ये जो इसका नाम है ये कहाँ से आया है आपका, पायरोल रिंग से, ठीक है। मतलब एक तरीके से एनएच ग्रुप की वजह से इसको हम एजोल भी बोल सकते हैं और पायरोल भी बोल सकते हैं, जो भी आपको ठीक लगे। स्ट्रक्चर आपको पता ही है। और जो इसका वेपर्स होते हैं, ठीक है, जो इसके वेपर्स होते हैं ये क्या देते हैं, ब्राइट रेड कलर। जब ये किसके कांटेक्ट में आते हैं आपके प्योर स्प्लिंट के करेक्टर में आते हैं, ठीक है। या फिर प्लस में इसके क्या होना चाहिए, कंसंट्रेटेड एचसीएल का एसिड। तो चलिए इसमें सबसे पहले इसके प्रिपरेशन करते हैं। तो प्रिपरेशन में सबसे पहले आता है आपका एसिटाइलिन के साथ इसको करना। तो जब हम एसिटाइलिन का मिक्सचर अमोनिया के साथ पास करते हैं तो रेड हॉट ट्यूब के अंदर तो पायरोल फॉर्म हो जाता है। तो देखिए इसमें क्या है आपका, एसिटाइलिन लेकर चले, साथ में आपका क्या है अमोनिया हमने इसके पास कर देना इसके अंदर से और थोड़ी सी हीट देनी है, ठीक है। तो आपका कौन सी रिंग फॉर्म हो जाएगी, पायरोल की रिंग फॉर्म हो जाएगी और साथ में आपका H2 यहाँ से निकल जाएगा। तो अब आती है आपकी सेकंड अमोनियम म्यूकेट के साथ। तो अमोनियम म्यूकेट को जब हम हीट करते हैं ग्लास ग्लिसरॉल के साथ 473 केल्विन पर, तो आपका जो अमोनियम म्यूकेट है वो पायरोल बना देता है। तो देखिए इसका स्ट्रक्चर क्या है वो मैं बता देती हूँ। ये आपका अमोनियम म्यूकेट का स्ट्रक्चर है, ये यहाँ से लिंक्ड नहीं है, बस थोड़ा सा पास बन गया और कुछ नहीं है। और हम क्या करेंगे, ग्लिसरॉल लेंगे 473 केल्विन टेम्परेचर पर और ये आपका फॉर्म कर देगा पायरोल की रिंग। प्लस साथ में बाय प्रोडक्ट्स क्या बनेंगे आपका, वाटर, CO2 और अमोनिया। तो अब है आपका सक्सीनेमाइड से। तो ये सिर्फ आपके मेथड ऑफ प्रिपरेशन है, इनमें आपको मैकेनिज्म की कोई ज़रूरत नहीं है, सीधा आपको रिएक्शंस ही याद करनी है एज इट इज़. तो हम क्या कर रहे हैं, डिस्टिलेशन कर रहे हैं हम जिंक डस्ट के साथ आपका सक्सीनामाइड का, जो कि हमें पायरोल देगा। तो यहाँ पर सक्सीनामाइड क्या है, ये आपका स्ट्रक्चर है सक्सीनामाइड का, जिसको हम क्या कर रहे हैं, जिंक के प्रेजेंट में हीट कर रहे हैं, जो कि हमें क्या देगा आगे पायरोल का प्रोडक्ट देगा, साथ में जेड एन ओ आपके दो मॉलिक्यूल निकल जाएँगे। तो यहाँ पर प्रिपरेशन में आपकी बस एक नेम सिंथेसिस आ जाती है, जो कि है पाल नॉर सिंथेसिस, या फिर आपको वन फोर डाई कार्बोनिल compounds की मदद से भी आपको इसको कर सकते हैं। तो ये जो मेथड है आपका प्रिपरेशन का पायरोल्स का, इसमें क्या होता है, आपके डेरिवेटिव इन्वॉल्व होते हैं with the action of heat, और हम क्या करते हैं, इनोलाइजेबल करते हैं वन फोर डाई कार्बोनिल कंपाउंड से, और आपका अमोनिया बनता है और आपका प्राइमरी अमीन बनता है। तो देखिए इसकी रिएक्शन किस तरह से होती है। तो ये है आपका स्ट्रक्चर एसीटोनाइल एसीटोन का, और इसको हम क्या कर रहे हैं, अमोनिया दे रहे हैं, साथ में हीट दे रहे हैं, और यहाँ से आपका क्या बनता है, डेरिवेटिव आपका बनता है, जो कि आपका पायरोल का डेरिवेटिव है, ये इस तरह से, ठीक है। इसे हम बोलते हैं वन फोर डाई कार्बोनिल compounds, और साथ में अमोनिया और प्राइमरी अमीन भी। तो देखिए इसमें क्या होता है आपका, यहाँ पर हम एसिटो एसिटोनाइल एसीटोन लेकर चल रहे हैं, इसका स्ट्रक्चर बना दिया, थोड़ा सा स्ट्रेट कर दिया हमने स्ट्रक्चर, और इसमें हम क्या डाल रहे हैं, अमोनिया डाल रहे हैं और हीट कर रहे हैं। तो देखिए क्या होगा, इस स्ट्रक्चर को थोड़ा सा खोल कर लिख रहे हैं तो आपका सबसे पहले जो एन एच थ्री है वो कहाँ पर जाएगा, आपका यहाँ पर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जाने के बाद क्या होगा, ये इस तरीके से आपका लग जाएगा, और क्या होगा आपका, जो यहाँ पर ये आपका ओ OH है, यहाँ पर एक H लग कर ये क्या हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ पर तो एन एच टू है तो इसका जो एक H है वो यहाँ पर लग जाएगा, और ये क्या यहाँ से इस तरीके से निकल जाएगा, क्योंकि आपका यहाँ पर क्या है, ये आपका एन एच टू जो है वो यहाँ पर इसके साथ भी आपका कंबाइंड होएगा ताकि ये आपका पायरोल रिंग बना सके। तो आगे देखिए इसका क्या होएगा आपका, ये यहाँ पर आ जाएगा आपका, और ये यहाँ से निकल जाएगा, ये इसके दो लोन पेयर है, और यहाँ से क्या होगा, एक तरीके से एच टू ओ आपका निकल जाएगा, ये एच और ये ओ एच मिलके एच टू ओ आपका यहाँ से निकल जाएगा। तो स्ट्रक्चर किस तरह से बनेगा आपका, ये आपका स्ट्रक्चर यहाँ पर एन आपके दो एच, तो देखिए आपका क्या होगा, ये जो नाइट्रोजन के लोन पेयर है ये यहाँ पर जाकर आपके अटैक करेंगे, और ये जो डबल बॉन्ड है आपका यहाँ पर ऑक्सीजन पे चला जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये क्या होएगा आपका, ये वाला यहाँ पर जाएगा, ये यहाँ पर और ये यहाँ पर, तो आपकी रिएक्शन किस तरीके से चेंज हो जाएगी, जो आपका प्रोडक्ट है वो किस तरीके से बनना स्टार्ट हो जाएगा। ये आपके दो यहाँ पर इस तरीके से, यहाँ से तो एक निकल चुका है आपका और ये डबल बॉन्ड फॉर्म कर चुका है, ठीक है, ये इस तरीके से।
और ये एन एच आपका यहाँ इस कार्बन से आपका जुड़ गया, ठीक है। और इसके साथ क्या था, एक सी एच थ्री था और एक था ओ एच आपका। अब क्या होगा, ये जो आपका ये वाला है, एक और डबल बॉन्ड होता है आपका पायरोल रिंग में, एक तो बन गया आपका, एक और होता है। तो यहाँ से क्या करेंगे, एक एच को हम यहाँ पर ले जाएंगे डबल बॉन्ड बनाने के लिए और यहाँ से हम एक ओ एच निकाल देंगे। तो क्या होगा, एच और ओ एच यानी माइनस एच टू ओ, दोबारा से एक और आपका एच टू ओ माइनस हो जाएगा। तो ये आपका किस तरीके से बनेगा, ये यहाँ पर इस तरीके से, ये डबल बॉन्ड और ये आपका इस तरीके से। तो देखिए ये आपका बन गया, ठीक है। ये आपका मैकेनिज्म था रिएक्शन का। तो जो आपका फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है पायरोल की वो क्या होती है आपके, जो पायरोल है जब फ्रेशली डिस्टिल्ड आपका प्रिपेयर होता है तो ये क्या होता है आपका कलरलेस लिक्विड होता है और इसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है आपका फोर ओ फोर केल्विन आपका होता है, जो कि रैपिडली टर्न हो जाता है आपका ब्राउन कलर में, ठीक है। जब यह कांटेक्ट में आता है आपके एयर के एक्सपोजर के कांटेक्ट में आता है तो ये क्या करता है आपका ब्राउन कलर में चेंज हो जाता है। और इसका जो ओडोर है, स्मेल है आपकी, वो किसकी तरह होती है, क्लोरोफॉर्म की तरह होती है। अगर वाटर की बात की जाए तो ये क्या होता है आपका सेपरेंगली सॉल्यूबल होता है वाटर में। और अगर हम अल्कोहल और आपके ईथर की बात करते हैं तो ये आपका फ्रीली सॉल्यूबल होता है, ठीक है। तो ये याद रखिए, इसमें सेपरेंगली सॉल्यूबल और इसमें फ्रीली सॉल्यूबल। तो देखिए जो केमिकल प्रॉपर्टी है वो पढ़ते हैं। इसमें आपको पता है कि केमिकल बिहेवियर जो होता है पायरोल का वो आपका एरोमेटिक होता है करेक्टर, ठीक है, एरोमेटिक करेक्टर होता है। और आपका ये किस पर बेस्ड होता है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन पर होता है, ठीक है। और कुछ कुछ ये किस पर होता है आपका एडिशन रिएक्शन पर भी होता है। तो पहली जो है इसमें आपकी इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन की अगर बात करते हैं हम, तो इसमें क्या होता है आपका, इसके पास ग्रेटर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है कार्बन एटम्स के पास, और कार्बन एटम किसके आपके heterocyclic रिंग के पास, ठीक है। अगर हम कंपेयर करें आपके किसके साथ, बेंजीन के साथ, तो यहाँ पर क्या पता लग रहा है कि आपका जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो ग्रेटर होती है कार्बन एटम्स पे हाइड्रोसाइक्लिक हाइड्रोसाइक्लिक रिंग के बजाय के आपके बेंजीन के ऊपर जो हो। देयरफॉर जो आपकी पायरोल जो होती हैं ये मोर रिएक्टिव होती हैं बेंजीन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो जो आपकी इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन जो हो रही हैं पायरोल की, ये आपकी कहाँ पर होती है, अल्फ़ा और आपकी सेकंड पोजीशन पर, या फिर क्या हो सकती है आपकी बीटा और थ्री पोजीशन पर आपके अटैक होगा, ठीक है। और जब बीटा वाली पे होगा तो आपकी जो अल्फ़ा पोजीशन है वो ब्लॉक्ड होगी। देखिए अब हम इसको देखते हैं रिएक्शन को आपके बुक से देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपका क्या है, आपकी एक पायरोल की रिंग ली गई है और यहाँ पर हम नाइट्रेशन कर रहे हैं। तो क्या होगा आपका इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, मतलब आपका अल्फ़ा पोजीशन पर या सेकंड पोजीशन पर या बीटा या थर्ड पोजीशन पर आपका क्या होगा, आपका नाइट्रोजन लग जाएगा, क्योंकि नाइट्रेशन हो रही है। यहाँ पर इसके ये आपके एजेंट रिएजेंट्स लिए गए हैं, C H three C O O N O two हो गया जैसे कि आपका, ठीक है। नाइट्रेशन करें आपका तो ये क्या होगा, ये देखो यहाँ पर आपका नाइट्रेशन हो गई, आपका एन ओ टू यहाँ पर लग गया इस तरीके से। सेकंड आपकी सल्फोनेशन की रिएक्शन है, एस ओ थ्री लेकर चलो पिरिडिन की प्रेजेंस में, टेम्परेचर कंडीशन आपकी थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन और आपका यहाँ नेक्स्ट है आपका पायरोल के अगर हम क्या करते हैं आयोडीनेशन करते हैं, आई टू लेकर चलो और पोटेशियम आयोडाइड लेकर चलो तो आपका क्या होगा, ये हर पोजीशन पर यहाँ पर क्या है आपकी अल्फ़ा बीटा दोनों पोजीशन पर आपका क्या हो जाएगा, सारे उस पर लग जाएगा आपका आयोडीन। तो यहाँ से आपकी क्या होगी, आयोडीनेशन की हो गई रिएक्शन। अब हम करेंगे फ्रीडल क्राफ्ट आपकी रिएक्शन। फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन में आपका क्या होता है, ये वाला ग्रुप आपका लगता है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, हम कौन सा करेंगे आपका यूज़, आपका हम C H three C O two O ये वाला हम रिएजेंट यूज़ करेंगे और किसकी प्रेजेंस में, S N C L four के प्रेजेंस में। तो आपकी ये नेम रिएक्शन है फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन, इसको आप अपने पहले भी पढ़ी होएगी, अब भी पढ़ सकते हो। यहाँ पर ये दे रखी है इस तरीके से आपका C O C O three group आपका यहाँ पर लग जाएगा, जिसे कि एसाइलेशन यहाँ पर बोला गया है। इसके बाद रेमर टीमन रिएक्शन है आपकी, ये भी आपकी सारे की सारी नेम रिएक्शंस हैं। C H C L three K O H की प्रेजेंस में आपके पोटेशियम हाइड्रोक्साइड की प्रेजेंस में आपका क्या होएगा, एल्डिहाइड ग्रुप यहाँ पर ये लगकर ये एल्डिहाइड का प्रोडक्ट बना देगा। इसके बाद आपका यहाँ पर क्या दिया गया है, आपका कपलिंग रिएक्शन दी गई है। इसमें हम क्या लेकर चले हैं, A R N two X लेकर चले, इस पर पॉजिटिव चार्ज, इस पर नेगेटिव चार्ज, और यहाँ से कपलिंग रिएक्शन में क्या हो रहा है आपका एन टू ए आर आपका इस तरीके से यहाँ पर ये पोजीशन पर लग गया आपका, ठीक है। तो ये आपका क्या बन गया, अराइलाजो पायरोल आपका बन गया। इसके बाद आता है आपका गेटरमैन कोच सिंथेसिस। ये भी नेम रिएक्शन आपके सेम उसी तरीके से, इसमें भी आपका क्या होएगा, एल्डिहाइड आपका बनेगा, ठीक है। जैसे आपका यहाँ पर एल्डिहाइड बना था वैसे ही आपका गेटरमैन कोच सिंथेसिस में भी, भी एल्डिहाइड बनता है। ये आप नेम रिएक्शन आप सर्च भी कर सकते हैं गूगल पर, आपको इसी तरीके से मिल जाएगी। बट पायरोल के केस में हमने करनी है तो पायरोल के केस में तो आपके ये वाले प्रोडक्ट बनते हैं इनके। अब देखिए पायरोल रिंग का आपका एसिडिक करेक्टर क्या होता है। जो पायरोल्स होती हैं ये क्या होती हैं आपकी वीकली एसिडिक होती हैं और ये क्या बनाती हैं आपकी अल्कली मेटल साल्ट्स बनाते हैं। और ये किस तरीके से बनाते हैं यहाँ पर हम बता भी सकते हैं रिएक्शन के अकॉर्डिंग। तो आपको क्या लेना है, आपका पायरोल लेना है और रिएक्शन करनी है आपके के ओ एच के साथ, और यहाँ पर ये किस तरीके से आपका प्रोडक्ट बनाएगा, एन माइनस के पॉजिटिव इस तरीके से, और आपका एच टू ओ यहाँ से निकल जाएगा। तो ये क्या है आपके पायरोल वीकली एसिडिक होते हैं और अल्कली मेटल सॉल्ट्स बनाते हैं। तो आपका जो बेसिक करेक्टर वो किस तरीके से डिफाइन है कि आपका जो पायरोल है वो एज अ बेस भी एक्ट कर सकता है बाय एक्सेप्टिंग ए प्रोटॉन और uniting with the Lewis acid at the hetero atom. Hetero atom कौन सा होता है आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आपके कि कौन कौन से होते हैं। और देखिए जो मैंने आपके यहाँ पर आपके ये बताए हैं नेम रिएक्शंस के साथ इनके जो आपके यहाँ पर रिएजेंट्स बताए जो यूज़ होते हैं, इनमें आपके कौन से आयंस अटैक करते हैं रिएक्शन में, न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन में, वो आप मेरे को सर्च करके बताएंगे कि इनमें नेम रिएक्शंस में आपके कौन से अनाइंस आयंस बन रहे हैं जो कि अटैक कर रहे हैं आपके, ठीक है। जैसे कि आपको पता है कि आपका इसमें आपका एक लोन पेयर यहाँ पर प्रेजेंट होता है। ये जो लोन पेयर होता है, ये जो अनशेयर्ड पेयर है आपका इलेक्ट्रॉन का, ये क्या होता है, ये भी डीलोकलाइज्ड पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड में कंट्रीब्यूट करता है आपका, ठीक है। तो बोथ इलेक्ट्रॉन्स आपके कंट्रीब्यूट करते हैं पायरोल स्ट्रक्चर में, कौन सा इलेक्ट्रॉन अनशेयर्ड वाला भी और जो कि पी ऑर्बिटल वाले होते हैं वो भी। एज अ रिजल्ट जो पायरोल होता है आपका, इसके पास आपका कोई लोन पेयर एक तरीके से नहीं बचता नाइट्रोजन के ऊपर, तो इसकी वजह से ये जो है बेसिसिटी नहीं शो कर सकता आपका, जबकि इसे करनी चाहिए। तो जो आपके एरोमेटिक अमाइंस होते हैं, ठीक है, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं एरोमेटिक अमाइंस की, इनका जो पी के बी होता है ये होता है टेन के पास, और जो आपका पायरोल का होता है तो पायरोल का क्या होता है आपका पी के बी, ये होता है फोर्टीन होता है आपका। तो इसके हिसाब से यहाँ पर आपको बेसिसिटी कांस्टेंट भी बता दिया गया है और आपका ये भी बता दिया गया है कि वैसे तो इसे एज एन एक्ट करना चाहिए बेस, इसे एक्सेप्ट करना चाहिए प्रोटॉन, बट इसके पास कोई लोन पेयर बचता ही नहीं, आपका पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड में सारे के सारे डीलोकलाइज्ड हो जाते हैं और आपका ये जो बेसिसिटी का जो आपका करेक्टर है वो पोजेस नहीं कर पाता आपका। तो देखिए यहाँ पे रिडक्शन की बात करते हैं, अगर हम एडिशन ऑफ हाइड्रोजन करते हैं, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन में अगर मैं H two P T four seventy three kelvin पर अगर इसको रखूँ पायरोल को, तो आपका क्या हो जाएगा, इसका रिडक्शन हो जाएगा और ये नॉन एरोमेटिक कंपाउंड में चेंज हो जाएगा जिसके हम पिरोलिडीन बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये इसकी रिडक्शन की रिएक्शन हो गई। ऐसे इसके ऑक्सीडेशन की देख लो तो क्या होगा, हम तीन एटम ऑक्सीजन के लेकर चल रहे हैं in the presence of C R two O three C H two C O O H, तो ये यहाँ से क्या बना देता है, देखिए ऑक्सीडेशन इसकी किस तरीके से होती है आपकी, ये बनाता है यहाँ से मेलियक इमाइड, यहाँ पर एक double bond, double bond oxygen यहाँ पर और एक डबल बॉन्ड ऑक्सीजन यहाँ पर आपका, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपका स्ट्रक्चर बन जाता है। या हो गई आपकी रिडक्शन ऑक्सीडेशन। तो नेक्स्ट हम कर रहे हैं फ्यूरान ऑक्सोल, ये आपका फ्यूरान का स्ट्रक्चर है, ठीक है, ऑक्सोल का भी है। तो यहाँ पर जो फ्यूरान है ये क्या होता है, ये सबसे सिंपलेस्ट आपका heterocyclic कंपाउंड होता है जिसके पास एक ऑक्सीजन इसके स्ट्रक्चर में as in hit hetero compound present होता है आपका। तो इसी तरीके से हम क्या करते हैं, आपका प्रिपरेशन करते हैं इसके सबसे पहले। तो सबसे पहले इसकी प्रिपरेशन में फ्रॉम म्यूकिक एसिड, तो इसमें देखिए म्यूकिक एसिड का स्ट्रक्चरल फॉर्मूला आपका क्या होता है वो मैं बता देती हूँ आपको यहाँ पर लिखकर। सी एच वैसे तो पहले भी बता चुकी हूँ, इसी तरीके से यहाँ पे भी सी एच ओ एच और यहाँ पर आपका कार्बोक्सिलिक एसिड, वैसे ही आपका यहाँ पर भी सेम स्ट्रक्चर फॉर्म होएगा, ये आपका हो गया। और ये इसकी कंडीशन है कि ड्राई डिस्टिलेशन आपका होना चाहिए और यहाँ से सी ओ टू निकलेगा और क्या निकलेगा आपका एच टू ओ निकलेगा आपका, ठीक है। तीन एच टू ओ के मॉलिक्यूल आपके निकलेंगे यहाँ से। तो ये जो आपका कंपाउंड है ये प्रिपरेशन कर रहे हैं हम यहाँ से, तो प्रिपेयर क्या करना है हमने, फ्यूरान प्रिपेयर करना है, ऑब्वियसली फ्यूरान प्रिपेयर होएगा, बट यहाँ पर क्या होगा आपका पहले फ्यूरोइक एसिड बनेगा। फ्यूरोइक एसिड किस तरीके से बनेगा आपका, ये इस तरीके से यहाँ पर एक आपका जो कार्बोक्सिलिक एसिड है वो रह जाएगा, फिर हम इसको हीट करेंगे और आपका सी ओ टू बाहर निकल जाएगा और आपका यहाँ पर आपको मिल जाएगा फ्यूरान। तो ये इसकी मेथड ऑफ प्रिपरेशन की रिएक्शन है। नेक्स्ट इसकी आती है फ्रॉम फरफराल रिएक्शन। आपकी इसमें क्या होती है, oxidation of furfural with K two C R two O seven, और इसको हीट करेंगे फ्यूरोइक एसिड को ताकि ये आपका क्या बना दे, फ्यूरान बना दे। तो रिएक्शन देखिए किस तरह से होगी आपकी इसकी। ये आपका यहाँ पर हम क्या लेकर चल रहे हैं, फरफराल लेकर चल रहे हैं। हमने इसकी यहाँ पर क्या करनी है, ऑक्सीडेशन करनी है, और ऑक्सीडेशन के लिए आपके कौन से होते हैं, K two C R two O seven. आपने मोहर साल्ट वाले में भी पढ़ा था, जैसे कि मैंने आपको प्रैक्टिकल क्लास में भी बताया था। तो यहाँ पर हम कौन सा लेकर चल रहे हैं रिएजेंट आपका, K two C R two O seven H two S O four, और यहाँ पर आपका इस तरह से फ्यूरोइक एसिड बन जाएगा। यहाँ पर सी ओ एच लग जाएगा, पर फिर इसको दोबारा से हम हीट करेंगे, सी ओ टू निकल जाएगा और यहाँ पर आपका ये फ्यूरान आपका बन जाएगा। ये इसका मेथड ऑफ प्रिपरेशन था। अगर इसे हमने कमर्शियल स्केल पर बनाना है आपका, तो हम कौन से उससे इसको प्रिपेयर करेंगे, डीकार्बोनाइजेशन, डीकार्बोनाइलेशन ऑफ फरफराल रिएक्शन। ठीक है, तो इस तरीके से हम यहाँ पर फरफराल लेकर चलेंगे। आपका फरफराल का जो फॉर्मूला वो क्या होता है, यहाँ पर एल्डिहाइड ग्रुप होता है आपका। ठीक है, अब हम इसको क्या करेंगे, ए जे टू ओ की प्रेजेंस में हम इसको स्टीम करेंगे और यहाँ से आपका सी ओ टू निकल जाएगा और आपका, सॉरी सी ओ टू नहीं, सी ओ आपका निकल जाएगा और यहाँ से आपका ये क्या बन जाएगा, इस तरीके से आपका फ्यूरान बन जाएगा। यहाँ पर एच लिख देती हूँ, एच तो है ही आपके कार्बन के पास। ठीक है, तो ये आपका फ्यूरान बन गया। तो अब इसके सबसे पहले क्या करते हैं, आपकी फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ करते हैं। फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ में क्या है कि आपका जो फ्यूरान है वो क्या है, एक कलरलेस लिक्विड है जिसका बॉइलिंग पॉइंट टेम्परेचर क्या है, 305 केल्विन है, और इसका जो ओडोर है सेम उसी की तरह आपका है जैसा हमने अभी पायरोल में पढ़ा था कि इसका जो ओडोर है वो किसकी तरह होगा, क्लोरोफॉर्म की तरह होगा। ये आपका वाटर में इनसोल्यूबल होगा, बट ये क्या होगा, सोल्यूबल होगा आपका किसके अंदर होगा, अल्कोहल के अंदर और आपका ईथर के अंदर। अब इसके कुछ हम केमिकल प्रॉपर्टीज़ को करेंगे, तो चलिए इसकी अब हम करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज़ तो केमिकल प्रॉपर्टीज़ में इसका सबसे पहले ये आता है कि ये एक एरोमेटिक कंपाउंड है जो कि आपका इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन को शो करता है। मेनली आपकी कहाँ पर होती है? अल्फ़ा या फिर सेकंड पोजीशन पर आपकी, ठीक है? और ये क्या होता है आपका फ्यूरान पॉलीमराइज हो जाता है एसिडिक कंडीशन में और ये जो रिएक्शन है ये कैरिड आउट होती है सेलेक्टेड कंडीशन में, यानी रिएक्शन की कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस होती है। तो अब सेम यहाँ पर भी इसी तरीके से देखिए आपकी नाइट्रेशन में अगर हम फ्यूरान का नाइट्रेशन करते हैं तो वही अल्फा पोजीशन पर आपका NO2 group लग जाएगा, सल्फोनेशन करते हैं तो SO3H लग जाएगा। आपका हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर हेलोजेनेशन कर रहे हैं सी एल टू या फिर बी are to लेकर चल रहे हैं तो cleavage of ring due to violent reaction मतलब एक तरीके से अगर आप ये ना भी यहाँ पर लिखो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जितनी आपको याद रहती है, जितनी एग्जाम में पूछी गई है उस तरीके से लिख सकते हैं। पर फ्यूरान के केस में आपको जो आयोडीनेशन होती है उसमें क्या हो जाती है, जो ये रिंग है आपकी ये क्लीवेज हो जाती है ड्यू टू वायलेंट रिएक्शन। ये रिएक्शन क्या होती है, बहुत वायलेंट होती है। तो एक बार आप ये वाली रिएक्शन को अपने फ़ोन में अपने गूगल पर सर्च करोगे कि इसकी रिएक्शन एक्चुअल में होती क्या है, ठीक है। इसके बाद आता है आपका यहाँ पर ये क्या हो रहा है, ए जी सी एल आपका यहाँ पर लग रहा है और इसमें जो आपका रिएजेंट है ये क्या है आपका H G C L two C H three C O O N A आपका लगा हुआ है। इसके बाद आप कहते हैं फ्रिडल क्राफ्ट एसाइलेशन, वही coupling reaction, Gattermann Koch reaction, और इसमें आपको पता ही है पिछले उसमें की तरह आपका एक एसिल एसाइलेशन में आपका क्या लग जाएगा, सी ओ सी एच थ्री लग जाएगा। कपलिंग वाली में क्या हो जाएगा, एन टू ए आर लग जाएगा, एराइलाजोफ्यूरान बन जाएगा। गेटरमैन वाली में क्या हो जाएगा, आपका एल्डिहाइड ग्रुप लग जाएगा। तो इस तरीके से रिएक्शन आपकी चलेगी। तो देखिए इसके बेसिक नेचर की अगर हम बात करते हैं तो क्या हमें पता लगता है कि जो फ्यूरान है, ठीक है, फ्यूरान को अगर हम ट्रीट करते हैं आपके एसिड्स के साथ तो ये कौन से रिएक्शन में जाता है, आपके प्रोटोनेशन में चला जाता है। और कौन से कार्बन जा, कौन से आपके रिंग के एटम जाते हैं, आपके कार्बन एटम्स आपके जाते हैं रेदर देन ऑक्सीजन, ठीक है। जो जो प्रोटोनेटेड प्रोडक्ट है वो आपका आगे अंडरगो चला जाता है पॉलीमराइजेशन में। तो देखिए इसकी रिएक्शन किस तरह से होती है ये भी आपको लिखकर बताते हैं। ये आपका ऑक्सीजन है, ये आपका क्या है, आपका फ्यूरान है, और यहाँ पर H positive इसको दे रहे हैं, एसिडिक कंडीशन दे रहे हैं। एसिडिक कंडीशन में आपका H positive आता है और बेसिक कंडीशन में OH नेगेटिव आता है आपका। तो ये क्या होएगा, ये यहाँ जाएगा, ये यहाँ जाएगा और ये आपका यहाँ जाएगा। तो इस तरीके से आपकी रिएक्शन किस तरह से हो रही है कि क्या बनाएगा ये, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा आपका, ये यहाँ पर शिफ्ट हुआ तो ये यहाँ पर आ जाएगा, ये यहाँ पर शिफ्ट हुआ तो ये यहाँ पर आ जाएगा, और ये क्या आपके दो एच यहाँ पर इस तरीके से लग जाएंगे और ये आगे चली जाएगी पॉलीमरिक प्रोडक्ट के अंदर। अब देखिए इसमें रिडक्शन और ऑक्सीडेशन किस तरह से होता है आपका, ठीक है। तो फिरान लेकर चलते हैं आपका, ठीक है, ये फिरान है आपका। अब इसमें हम क्या कर रहे हैं, एच टू ओ डाल रहे हैं निकल और प्लेटिनम के प्रेजेंस में। ये क्या आपकी रिडक्शन है, तो रिडक्शन क्या करेगा, आपके जो डबल बॉन्ड है उनको रिड्यूस कर देगा और क्या बना देगा, ये एक नॉन एरोमेटिक कंपाउंड बना देगा, जिसे हम क्या बोलते हैं, टेट्राहाइड्रोफ्यूरान बोलते हैं। अब अगर ये ऑक्सीडेशन में जाता है तो ऑक्सीडेशन में ऑटो लेकर चल रहे हैं हम, तो ये क्या आता है आपका प्रोडक्ट किस तरीके से बनता है आपका, ये ऑक्सीजन जो ओ है आपका, ये यहाँ पर इस तरीके से लगता है बीच में आपका, ठीक है। यहाँ से तो क्या होता है आपका रिडक्शन में मतलब डबल बॉन्ड उड़ जाता है, और यहाँ पर क्या होता है वो डबल बॉन्ड की जगह आपके ऑक्सीजन ही यहाँ पर लग जाते हैं और एक डबल बॉन्ड यहाँ पर। उसके बाद एक और ऑक्सीजन ऐड करते हैं तो आपका स्ट्रक्चर किस तरह से बनता है, ये जो सी एच टू है ये इस तरीके से आपका रिड्यूस हो जाएगा यहाँ पर, मतलब आपका डबल बॉन्ड हट जाएगा और ये यहाँ पर एल्डिहाइड ग्रुप ये लग जाएगा, जिसे हम सक्सीनल एल्डिहाइड भी बोलते हैं आपका। इसके बाद आपकी डायल्स एल्डर रिएक्शन हो गई, रिएक्शन विद कार्बीन्स हो गई, बहुत सारी और भी रिएक्शंस होती हैं। एक रिंग क्लीवेज वाली दिखा देती हूँ आपको कि किस तरह से आपकी परफॉर्म होती है रिएक्शन। तो यहाँ पर ये इस तरीके से फिरान लेकर चलेंगे। तो आपके रिंग क्लीवेज कराने के लिए हमारे पास क्या रिएजेंट होने चाहिए, H two O, C H three C O H, ठीक है, एसिटिक एसिड। Then heat करेंगे तो क्या बनेगा आपका, ये C H two C H two ये वाला, ठीक है, इस तरीके से आपका, और यहाँ पर ये ओ, ये ओ और ये सी एच थ्री और ये सी एच थ्री। तो ये आपकी रिंग क्लीवेज की रिएक्शन थी जिसमें क्या बन गया आपका, एसिटोनाइल एसीटोन आपका बन गया है। इसके बाद है आता है आपका थायोफीन वाला, ये भी आपका फाइव मेंबर्ड heterocyclic कंपाउंड होता है जिसके पास क्या होता है आपका sulphur as an hetero atom present होता है आपका। अब इसकी जो प्रिपरेशंस हैं वगैरह, जो डेरिवेटिव्स हैं वो क्या है, आप खुद भी थोड़ा सा पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। दो मैंने करवा दिए हैं, एक थायोफीन वाला थोड़ा सा आपको पढ़ना है, इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हो गई, थोड़ी सी रिएक्शंस हो गई, आपकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ हो गई, ये आप थोड़ा सा खुद पढ़ेंगे। अगर कहीं नहीं समझ में आता तो मैं आपको गाइड करूँगी।